दोस्तों आज का जो वीडियो है ना वो मैं बनाने वाला बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि आज तक मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए पर इस टॉपिक को ना मैंने आज तक हाथ नहीं लगाया था। दोस्तों बहुत दिनों से यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मुझको एक सवाल देखने के लिए मिलता है, मतलब बहुत सारे भाई लोग मुझसे एक सवाल पूछते हैं कि भाई हमको ना हमारी चाची को पटाना है, हमको ना हमारी भाभी को पटाना है, मतलब चाची, मामी, भाभी, मौसी, मतलब हमको ना मतलब जो रिश्तों में हमारी औरतें हैं उनको हमको पटाना है, तो हम क्या करें? मतलब कोई ऐसी टेक्निक बताओ, कोई ऐसा तरीका बताओ कि हमारी जो चाची है, हमारी जो मामी है, हमारी जो भाभी है, हमारी जो मौसी है, वो हमसे पट जाए। तो दोस्तों देखो, अगर आपके अंदर ऐसी कोई फैंटेसी आती है कि अगर आपको अपनी चाची से, अपने मामी से, अपनी भाभी से, अपनी आंटी से, मतलब किसी भी औरत से जो आपके रिश्तों में है, तो उसके प्रति अगर आपके अंदर आकर्षण आ गया है, तो अगर आपको ऐसा मतलब हमेशा मतलब लगता है, तो आज का जो वीडियो है ना वो दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज का वीडियो दोस्तों आप पूरा देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में डिटेल में सब कुछ बताने वाला हूं। तो प्लीज़ दोस्तों आज का वीडियो प्लीज़ पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों देखो, जब हम जवानी में आते हैं ना, मतलब जब हमारी उम्र 18 से लेकर 25 तक होती है, मतलब 20, 21, 22, 25 तक, तो हमारे अंदर ना मतलब कुछ कुछ पुरुषों के अंदर, मैं सभी लोगों को नहीं बोल रहा, पर कुछ कुछ पुरुषों के अंदर ना ऐसी मतलब इच्छा जागृत होती है कि मुझे ना मेरी आंटी को पटाना है, मुझे ना मेरी चाची को पटाना है, मुझे ना मेरी भाभी को पटाना है। मतलब हमारे जो रिश्तों में औरतें होती है उनके प्रति हमारा आकर्षण ऑटोमेटिक डेवलप होता है। तो अगर आपके अंदर ऐसा होता है ना दोस्तों, तो बिल्कुल भी गिल्ट फील बिल्कुल भी मत करो, क्योंकि ये दोस्तों नॉर्मल होता है। इसको कहते हैं फैंटेसी ऑफ इंसेट। मतलब इस फैंटेसी में ना कोई भी पुरुष हमारे रिश्तों में जो औरतें होती है उनके प्रति मतलब आकर्षित हो जाता है। दोस्तों ये फैंटेसी हमारे अंदर क्यों आती है आपको पता है कि जब हमारी उम्र ना 18 से लेकर 25 तक होती है ना, और हमको मतलब कोई भी गर्लफ्रेंड, कोई भी मतलब ऐसी फ्रेंड बिल्कुल भी नहीं होती है जो हमारी ज़रूरतों को पूरा कर सके, मतलब हमारे लाइफ में कोई भी औरत, कोई भी लड़की बिल्कुल भी नहीं होती है, तो हमारा जो मन है ना और रिश्तों में जो औरतें होती है उनकी तरफ आकर्षित करता है हमको, मतलब वो ऑटोमेटिक दोस्तों हो जाता है। मतलब मैं सभी पुरुषों के बारे में नहीं बोल रहा, पर कुछ कुछ पुरुषों के बारे में ना ऐसा होता है दोस्तों। तो दोस्तों इसको ही फैंटेसी ऑफ इंसेट कहते हैं। मतलब ये ऐसा तब होता है जब हम मतलब एक उम्र में होते हैं, जब हम जवान होते हैं और हमारी ज़िंदगी में कोई भी औरत, कोई भी लड़की बिल्कुल भी नहीं होती है, तो हमको मतलब ऐसा आकर्षण ऑटोमेटिक अपने अंदर आ जाता है। तो ये गलत बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा नॉर्मली होता है। पर दोस्तों आपको ना अपने बुद्धि से काम लेना पड़ेगा, आपको ध्यान से देखना पड़ेगा कि मेरे अंदर जो फैंटेसी आ रही है, मेरे अंदर जो आकर्षण की इच्छा आ रही है, वो सही है या फिर गलत है। मतलब हमारी जो भारतीय संस्कृति है वो उसको एक्सेप्ट करती है या फिर नहीं करती है। दोस्तों देखो, आप चाहे कुछ भी कर लो, पर मुझे ऐसा लगता है ना कि रिश्तों में जो औरतें होती है वो हमारी माँ बहन होती है, तो उनको पटाना दोस्तों बिल्कुल भी मतलब सही नहीं है। मतलब उनके ऊपर गंदी नज़र डालना एकदम दोस्तों गलत होता है। मैं इसके अगेंस्ट में हूँ। फिर भी दोस्तों ना, अगर आपने सवाल मुझसे पूछा है और अगर आप मुझे एक love गुरु समझते हो और मुझे आपने सवाल पूछा है, तो मैं आपको एक ही दोस्तों एडवाइस दूंगा कि वो चाहे चाची हो, मामी हो, भाभी हो, आंटी हो, कोई भी हो, वो एक औरत है और औरत औरत होती है। और मेरे चैनल पे ना दोस्तों मैंने ढेर सारे वीडियो बनाए हैं कि औरतों को कैसे पटाए, औरतों को कैसे इम्प्रेस करे, तो आप ना उनमें से कोई भी वीडियो उठा लो और उसके ऊपर काम करना चालू कर दो। मैं आपको बताना दोस्तों क्या चाहता हूँ कि ऐसा करना एक तो गलत होता है अगर आप मुझसे पूछोगे, पर अगर आपको मतलब अगर आपको ज़्यादा ही चुल मची है तो मैं आपको एक ही बात यहाँ पर बोल रहा हूँ कि औरत औरत होती है, वो चाहे आंटी हो, मामी हो, चाची हो, भाभी हो, कोई भी हो। तो मेरे चैनल पे आपको बहुत सारे वीडियो देखने के लिए मिलेंगे जहां पर मैंने औरतों को पटाने के तरीके बताए हैं, तो उनमें से आप कोई भी तरीका दोस्तों आजमा सकते हो। दोस्तों इतना ही मुझे बताना था। आई होप जो मैंने आपको बताया वो आपको सब कुछ समझ आया होगा। फिर भी अगर आपके दिमाग में कोई डाउट होगा, कोई सवाल होगा, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।